नमस्कार, आप सभी anganwadi बहनों का आज के इस नए वीडियो में आपका स्वागत है। तो आज मैं आप सभी को इस वीडियो में बताने वाला हूं, जैसे कि पोषण ट्रैकर ऐप में वैसे तो बहुत सारे अपडेट आते हैं और उन अपडेटों के बारे में आपको जानकारी दी जाती है। तो आज जो मैं आपको बताने वाला हूं वो anganwadi सेविकाओं के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है और जो मैं बताऊंगा उसको किस प्रकार से भरना है, जैसे कि ये बहुत ज़रूरी है आपके पोषण ट्रैकर ऐप में इस फॉर्म को भी भरना। तो फॉर्म कैसे भरेंगे आपको बताने वाला हूं। जैसे कि आपको मैं यहाँ पे बता दूं कि जो ये anganwadi केंद्र की स्थिति है उसका फॉर्म जो है कि anganwadi सेविकाएं नहीं भरती हैं। तो आप सभी anganwadi बहनों से कहना चाहूँगा कि anganwadi केंद्र की जो स्थिति है उसको आप लोग हर महीने इसको अपडेट करते रहिएगा, जिससे कि आपके anganwadi केंद्र की स्थिति क्या है इसके बारे में पता चल सके। तो आइए आज की इस वीडियो में इसी बारे में चर्चा करेंगे कि किस प्रकार से anganwadi केंद्र की स्थिति के फॉर्म है उसको भरेंगे। तो आप सभी anganwadi बहनों को हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जो भी नए नए व्यूअर हमारे चैनल पे आ रहे हैं, इससे कुछ नई जानकारी मिलती हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो जैसे कि आप यहाँ नीचे में देखेंगे कि AWC की स्थिति दी गई है। तो AWC की स्थिति में हम लोग नया चेकलिस्ट भरते हैं। जो नया चेकलिस्ट है वो हमको किस प्रकार से भरना है, जैसे कि भंडार पंजी का भी इसमें कुछ विवरण आपको डालना होता है। तो आप सभी लोग इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, जिससे कि जो नया चेकलिस्ट है उसको भरने में आपको आसानी हो। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसे कि यहाँ पे दिया गया है नया चेकलिस्ट जोड़ें, तो हमको क्या करना है, नया चेकलिस्ट पे क्लिक कर देना है। और क्लिक करते ही सबसे पहले आपको यहाँ पे डेट वाइज दिखा देगा कि आप किस डेट को ये चेकलिस्ट भर रहे हैं। और चेकलिस्ट भरते समय आपको यहाँ पे 4 फॉर्म दिए गए हैं। जब तक आप लोग इन चारों फॉर्म को भर के सबमिट नहीं करेंगे तब तक आपका पूरा चेकलिस्ट कंप्लीट नहीं होगा। तो पहला है स्वच्छता और सुरक्षा, दूसरा है खाद्य सुरक्षा और हैंडलिंग, तीसरा है खाद्य सुरक्षा और हैंडलिंग THR, और चौथा है रिकॉर्ड और रजिस्टर। तो चारों फॉर्म को हम लोग बारी बारी से भरेंगे। ये जो चेकलिस्ट है इसको भरना काफ़ी इम्पोर्टेंट है। इसलिए इम्पोर्टेंट है कि आप लोग देख ही रहे हैं कि जो नया नया अपडेट आ रहा है आप लोग के द्वारा जो चेकलिस्ट भरा जा रहा है, अगर उसमें कुछ नया अपडेट आता है तो उसको भी आपको समझना चाहिए कि कैसे इसमें वो चीज़ फिल करना है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग स्वच्छता और सुरक्षा का फॉर्म ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद देखिए सबसे पहले आपसे पूछा जा रहा है anganwadi केंद्र परिसर की सफाई रोज़ होती है, तो आपको यहाँ पे हाँ पे क्लिक कर देना है। रसोई घर या किचन साफ रखा जाता है, हाँ पे क्लिक कर देना है। टॉयलेट को रोज़ साफ और धोया जाता है, तो अगर आपके पास आपके anganwadi केंद्र परिसर में टॉयलेट है और उसको रोज़ धोया जाता है तो आप हाँ करेंगी। और जब आपके पास टॉयलेट है ही नहीं तो भी आप लोग हाँ पे भर सकते हैं, क्योंकि इसमें अदर कोई ऑप्शन भी ऐड नहीं किया गया है, जिससे कि जिनके पास टॉयलेट नहीं है वो उस ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो आप लोग अभी कोई ऑप्शन नहीं दिया गया है तो हाँ पे ही सिलेक्ट कर लेना है। फिर है भंडारण क्षेत्र को कृंतकों और कीटों से साफ और मुक्त रखा गया, हाँ रखा गया। राज्य के निर्देशों के अनुसार सामग्री का संग्रहण होता है। फिर राज्य के दिशा निर्देशों के अनुसार THR का जो वितरण है, THR का जो संग्रहण है उसको किया जाता है, तो इसमें हाँ करेंगे। कीटाणुनाशक कीटनाशक अलग से संग्रहित और लेबल किए जाते हैं। फिर उसके बाद है किरोसिन चारकोल जैसे ईंधन अलग से संग्रहित होते हैं, तो इसमें भी आपको हाँ कर देना है। जैसे कि चारकोल का मतलब हुआ कोयला, तो इसका जो संग्रहित है वो अलग से किया जाता है, तो आपको हाँ कर देना है। फिर है परिसर में पोर्टेबल पानी उपलब्ध। पोर्टेबल का मतलब हुआ कि जो कैन होता है उस कैन में यानी 20 लीटर वाले डब्बे में अगर पोर्टेबल पानी उपलब्ध है तो आपको यहाँ पे हाँ करना है। जैसे कि आने वाले समय में भी ये व्यवस्था आपके केंद्र पर लागू की जा सकती है कि जो पोर्टेबल पानी 20 लीटर का गैलन होता है उसको उपलब्ध कराया जाए बच्चों को पीने के लिए, जो मिनरल पानी होता है, तो हो सकता है जो सुविधाएं उपलब्ध कराया जाए। अभी आप लोग नहीं पे क्लिक कर दीजिएगा, जैसे कि हमारे पास इस परिसर में पोर्टेबल पानी उपलब्ध नहीं है। इतना कुछ भरने के बाद आप जारी रखे पे क्लिक कर देंगे। जारी रखे पे क्लिक करने के बाद आपका पहला स्टेप कंप्लीट हो गया। दूसरा फिर ओपन हो जाएगा खाद्य सुरक्षा और हैंडलिंग। तो इसमें पूछ रहा है खाना पकाने का क्षेत्र स्वच्छ है, तो हाँ है। बर्तन और साधन साफ हैं, तो जो बर्तन आपको दिए गए हैं खाना पकाने के लिए वो सभी साफ सुथरे हैं, तो इस पर हाँ क्लिक कर देना है। दिशा निर्देशों के अनुसार स्थानीय रूप से खरीदी गई सामग्री मानक गुणवत्ता की तेल, यानी जो आप ऑयल इस्तेमाल करते हैं वो मानक गुणवत्ता के अनुसार होता है कि नहीं, इसके लिए आपको हाँ नहीं में क्लिक करना है, तो हाँ कर देना है।
आयोडीन युक्त नमक, डबल फोर्टिफाइड नमक, हाँ। मसाले, ताज़ी सब्जियां, दलहन, चीनी या गुड़, व्यक्तिगत स्वच्छता बनाए रखी और जो हाथों की साफ सफाई है वो व्यक्तिगत स्वच्छता के बारे में यहाँ पे पूछ रहा है तो हाँ कर देना है। उचित व्यक्तिगत व्यवहार, आपका जो व्यवहार है, आपके जो लाभार्थी है उनके साथ आपका व्यवहार कैसा है, उचित है तो आपको हाँ पे क्लिक कर देना है। हाथ धोने की प्रथा का पालन किया जाता है तो हाँ किया जाता है। भोजन साफ प्लेटों और कटोरे में परोसा जाता है, हाँ। अतिरिक्त भोजन कचरे का उचित और सुरक्षित तरीके से निपटान, जो अतिरिक्त भोजन है यानी बच्चे जो खाना खाते हैं उसके बाद बच्चों का जो अतिरिक्त भोजन छूट जाता है उसको उचित और सही तरीके से यानी कि कूड़ेदान में उसको रखा जाता है तो आपको यहाँ पे हाँ कर देना है। दिन भर के काम के बाद सेंटर की सफाई की गई तो हाँ की गई। उसके बाद आपको यहाँ पे फिर जारी रखे पे क्लिक कर देना है। फिर आता है तीसरा, खाद्य सुरक्षा और हैंडलिंग THR। तो AWW द्वारा प्राप्त भोजन की गुणवत्ता दिशा निर्देशों के अनुसार, तो यहाँ पे आपको हाँ कर देना है। उसके बाद वितरण और पैकेजिंग बराबर है, यानी कि जो आप लोग THR का वितरण करते हैं उसका जो पैकेजिंग है, जैसे कि मान लीजिए अगर आपके पास पैकेजिंग की सुविधा उपलब्ध नहीं है तो जो आपको झोला दिया जाता है उसमें भर के आपको वितरण करना है, तो अगर आप लोग वो करती हैं तो आपको हाँ कर देना है। फिर आ रहा है राज्य दिशा निर्देशों के अनुसार लेबलिंग, तो आपको यहाँ पे हाँ कर देना है। फिर जारी रखे पे क्लिक कर देना है। उसके बाद अंतिम फॉर्म खुल के आ जाएगा, रिकॉर्ड और रजिस्टर। जैसे कि आप लोग रिकॉर्ड और रजिस्टर मेंटेन करते हैं, जैसे कि स्टॉक रिकॉर्ड बनाए रखा, जो आपने स्टॉक रिकॉर्ड है जैसे कि जो सामग्रियां हैं उसका रिकॉर्ड बनाए रखा, तो आपको यहाँ पे हाँ कर देना है। प्रति लाभार्थी आवश्यकताओं के साथ सरकारी बैठकों में गर्म पकाए भोजन का वितरण, तो देखिए अभी जो यहाँ पे गर्म पकाया भोजन का वितरण है वो यहाँ पे तो नहीं हो रहा है। जैसे कि जो सुविधाएं थी गर्म पकाया भोजन वितरण करना वो यहाँ पे नहीं दिया जा रहा है, तो आपको यहाँ पे नहीं सिलेक्ट कर लेना है। अनुरक्षित सामग्री की गुणवत्ता पर वितरण स्थानीय रूप से खरीदा गया, तो आपको यहाँ पे हाँ कर देना है। FCI से प्राप्त हुआ, यानी ये जो क्वेश्चन है यहाँ पे पूछ रहा है कि क्या आपको जो THR वितरण के लिए जो सामग्रियाँ दी जाती है बांटने के लिए, क्या वो FCI की तरफ से भेजा गया है। तो अगर आप लोग FCI से प्राप्त कर रहे हैं, जैसे कि खबरों के मुताबिक अब जो anganwadi केंद्र है उनको FCI के द्वारा यानी कि फोर्टिफाइड चावल वितरण किया जाएगा जो FCI से प्राप्त होगा, तब आप लोगों को हाँ करना है। प्रोसेसिंग यूनिट से प्राप्त हुआ, तो प्रोसेसिंग यूनिट से प्राप्त हुआ है तो आपको यहाँ पे हाँ करना है। उसके बाद AWC में सफाई सामग्री, साबुन आदि का खरीद का विवरण है, तो जो आपको सामग्री जैसे कि साबुन वगैरह जो हाथ धुलने के जो साबुन है उसकी खरीद का विवरण है आपके स्टॉक रजिस्टर में, तो आपको यहाँ पे हाँ कर देना है। उसके बाद AWC में कीटाणुनाशक, रोगाणुनाशक आदि की खरीद का विवरण है, तो आपको यहाँ पे हाँ करना है। जो दवा होता है उसका खरीद का विवरण आपके स्टॉक में है तो हाँ कीजिएगा, नहीं है तो नहीं पे क्लिक कर सकते हैं। तो यहाँ पे हाँ पे क्लिक करने के बाद हमारा जो फाइनल चेक लिस्ट है वो कंप्लीट हो चुका है। अब हमको यहाँ पे सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इस चेक लिस्ट को अपलोड कर देना है। तो चलिए यहाँ पे सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। जैसे ही सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो चेकलिस्ट आपका अपलोड हो जाएगा और यहाँ पे आपका डेट भी दिखा देगा कि आपने इस महीने इस तारीख को अपना चेकलिस्ट भरा हुआ है। तो इसी प्रकार से आपको जब भी चेकलिस्ट भरना हो इस प्रकार से भर लीजिएगा। तो हमारा ये वीडियो आप सभी को कैसा लगा, चेकलिस्ट कैसे भरते हैं जिसकी जानकारी आपको मैंने दी। आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, अन्य सेविकाओं तक शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नए जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी anganwadi बहनों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।